हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है, आप सभी के अपने चनल अपना घर कंस्ट्रक्शन में आज हम लोग 700 स्क्वाइर फीट का हाउस प्लान देखने वाले हैं जिसमें हमारा फ्रेंट 20 फीट का होने वाला है और डीप हम लोग 35 फीट जो हमारा पूरा फेस का होने वाला है घर टोटल साथ सो स्क्वाइब फीट का जिसमें हम लोगोंने टू बीच्च का हाउस प्लान बना रखा है यह वीडियो आप सभी के लिए काफी हेल्फुल होने वाला है तो वीडियो को कंप्लीर देखें आखरी तक देखें और इसके ब 700 स्क्वार फीट का हाउस प्लांग खुला हुआ है मैं हाईलाइटर ले लेता हूं जिससे मैं आपको बिलकुल ही अच्छे तरीके से दिखाने वाला हूं ठीक है यह देखिए हमारा 35 फीट का है हमारा डेप्थ है 35 फीट और फ्रेंट क्या है इसमें 20 फीट का हमारा रोड सौरी वेंटिलेशन के लिए इधर से हम लोगों ने खिरकी और वेंटिलेशन दोनों दिया हुआ ठीक है तो कुछ इस तरीके का हमारा प्लान है 35 फीट का जिसमें हमारा डेक्शन का देख सकते हैं यह डेक्शन हमारा नौर्थ बनता है यह हमारा साउथ बनता है और रोड बनता है और वेस्ट डारक्शन यह हमारा बनता है तो सबसे पहले हम लोग स्टार्टिंग से करेंगे जूम अब कर लेते हैं यह आप लोग प्लाट देख लेंगे टोटल साथ सॉए स्कौाय फीट का यह प्लाट बनता है जो हमारा 20 बार 25 पा है तो हम लोग यहां से रोड स सकते हैं या बाईक पार्किंग बना सकते हैं विखा साइज क्या रखन आधे मैं ये देखिये ला थी उसका साइज हमारा चेविट 6 लिख स्टachsen स्टमीट में आपको जगा मिल जाएगा और कुछ लेंडिंग आपका 3 feet हो गया, बीच में हमारा 6 inch का gap हो गया, तो यही हमारा क्या हुआ, 6 feet 6 inch total हो जाता, यहां से हम लोग चरहेंगे, इसमें हमारा riser होने वाला है, वो हमारा 6 inch का होने वाला है, और trade जो होने वाला है, हमारा कितना काम लोगों रखे हुए, 10 inch का, अगर आप floor to floor height 10 feet रखते हैं, हाउस का, ठीक है, F to F height, ठीक है, floor to floor height आप 10 feet अगर रखते हैं, तो आपको अगर 6 inch riser, 10 inch trade देते हैं, तो आपको यह 7 feet 6 inch में आपका क्या होगा, 5 feet पे आराम से यह चरह जाएगा, फिर 5 feet इधर, ठीक है, 5 feet इधर चलेंगे, 5 feet इधर चलेंगे, तो 10 feet में ह हमारा total distance हम लोग रखे हुएं, यह भी हम लोग 3 feet रखे हुएं, तो total यहां से यहां तक हमारा क्या होगा, 10 feet change का यह distance हमारा अभी है, ठीक है, अगर height आप floor का बहार है, तो ध्यान रखे हैं, हमेशा आपको जगा जगा ज़्यादा लेना परेगा, क्यों भी क्या करना step बरेगा तो आपको distance ज़्यादा लेना परेगा, तो standard आपको सिर्फ 10 feet के लिए होता है, कि 7 feet 6 inch में आपका बन जाएगा, लेकिन जैसे जैसे आप floor का height increase कीजेगा, तो उसको increase करना पर जाएगा, तो यह आपका style का detailing था, उसके बाद हम लोग hall area में आ जाएंगे, hall area देख स में और इस direction में आपको 15 feet 4 inch का जगा आपको hall में मिल जाता है, यहां से आप लोग सबसे यहां से हमारा घर स्टार्ट हो गया, ठीक है, यहां पर हम लोग ने एक gate देदेंगे, दो gate हम लोग provide कर देंगे, यहां एक gate man gate देदेंगे, और यहां फ्लाइट इंटरी का एक छोट 9 feet 5 inch इस direction में और 6 feet कुछ इस direction में तो यह हमारा kitchen का size बन जाता है, जो हमारा अगनी कोना बनता है, उसके बाद उससे attach हमारा क्या है, उसके बगल में ही मेरा toilet है, जो हमारा 9 feet 5 inch इधर से 9 feet 5 inch इधर से 4 feet, जैसे देखिए हम लोग 4 feet चौड़ाई में जगा ले सकते हैं, एक ल 2 feet 6 inch का डोड़ देते हैं, और kitchen में हम लोग डोड़ कितने का देंगे, 3 feet का डोड़ देंगे, और पीछे के side जो हम लोग windows देंगे, वो हम लोग सारे 3 feet से लेके 4 feet तक का provide, सारे 3 feet से लेके 3 feet तक का में provide करना चाहिए, ठीक है, उसके बाद आगे हम लोग यहां ventilation दिये हैं, 2 feet by 2 feet, तो सारा detailing आप सभी को मैं बता रहा हूं, तो वीडियो में complete बने, क्योंकि एक एक information में 700 square feet house plan को आपको देने वाला हूं, और next video में इसका estimation भी लेके आँगा, कि पूरा costing क्या बनेगा, घर बनाने में, उसके बाद हम लोग चलेंगे, पीछे के side 2 हमारा bedroom है, देख सक 12, 10 बाद 11 चल रहा है, थोड़ा छोटा है, क्योंकि हमारा area कम है, sorry, 9 feet, 4 inch बाद 12 feet का यह हमारा bedroom बन जाता है, second bedroom जो हमारा, यह first bedroom ले लिए, तो यह हमारा second bedroom हो गया, जो 9 feet 5 inch बाद 12 feet का लगग में, same size का दोनों bedroom रखा हूं, 9 feet 5, 1 inch का अंतर है, और 12 feet का रखा हूं, यह bedroom 9 feet 5 inch बाद 12 feet कुछ इस direction में, पीछे के तरख देख सकते हैं, इसमें हम लोगोंने 4 feet का, ठीक है, 4 feet का कम से कम windows आपको provide करना, 4 feet का हम लोगोंने दोनों windows provide किया हूं, इसमें 3 feet का, 3 feet से 3 feet 3 inch तक, इस size के room में आप door provide कर सकते हैं, ठीक है, 3 feet से लेके 3 feet 3 inch तक, क्योंकि हम लोगों प्रवाइड किया है, यहां से एक attached toilet आपको मिल जाता है, जो छोटा toilet, ठीक है, 4 by 6 का है, क्योंकि इस room में जो रहेंगे, वही उच करेंगे, इसलिए इसको छोटा हम लोग रख सकते हैं, तो 6 feet by 4 feet, 4 feet इस direction में और 6 feet, इस direction में 6 feet और इस direction आपको 4 feet इस toilet में जगह मिल जाता ह कुछ इस तरीके से 700 square feet में, अगर 600 से 700, 800 square feet में आप लोग घर बना रहें, कुछ इस तरीके से आप लोग planning कर सकते हैं आप अपने घर का, अगर हमें तीम से आप नक्सा बनवाना चाहते हैं, या house design करवाना चाहते हैं, किसी तरह का construction work करवाना चाहते हैं, तो आप हमारे description मे हमारा number मिल जाएगा, और आपको display पे भी number 12, वहां से हमें contact कर सकते हैं, अपने घर का नक्सा बनवा सकते हैं, design बनवा सकते हैं, सारा काम करवा सकते हैं online, ठीक है, तो मिलेंगे next video में, आसा करूंगा दोस्तों, आप सभी को video पसंद आया होगा, अगर video पसंद आए, तो video को like कर दें, अगर हमारा channel पे नए हैं, तो channel को subscribe जरू कर लें, मिलता है next video में, तो तक के लिए, जय ही, जय भारत